कोरोना की संभावित लहर के मद्देनज़र आगरा जिला अस्पताल पूरी तरह से तैयार है। अगर कोविड के केसेस बढ़ते हैं तो ऐसे में जिला अस्पताल में के जो मरीज़ हैं उनको भर्ती किया जा सकेगा, उनका यहाँ अच्छे से उपचार हो सकेगा। ये पीकू वार्ड था, इसे पूरी तरह से कोविड का अस्पताल बना दिया गया है। 20 बेड का ये अस्पताल है जिसमें वेंटिलेटर सपोर्ट है, इसके साथ ही 40 बेड अलग से आरक्षित किए गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये पूरा जो हॉस्पिटल है, यहाँ कोविड के पेशेंट भर्ती किए जाएंगे, उनका उपचार किया जाएगा। और इसको लेकर कल एक बड़ी मॉक ड्रिल भी यहाँ आयोजित होनी है। चूँकि उत्तर प्रदेश सरकार पूरे प्रदेश में एक मॉक ड्रिल आयोजित कर रही है कि अगर कोरोना के केसेस बढ़ते हैं तो किस तरह से उनका उपचार होगा, कोविड प्रोटोकॉल्स को किस तरह से फॉलो किया जाएगा। देखिए, ये तमाम जो आप बेड आपको नज़र आ रहे हैं उसमें कोविड के बेसिक्स का ध्यान रखा गया है, जो प्रोटोकॉल्स निर्धारित किए गए हैं उनको कैसे फॉलो किया जाए। और जब स्थिति खराब होती है तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन क्राइसिस देखने को मिलती है, इसलिए प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन भी इस बार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में देखने को मिलेगी। 500 लीटर पर मिनट ऑक्सीजन प्लांट काम करेगा। देखिए, वेंटिलेटर सपोर्ट है, ये पैरामेडिकल स्टाफ मुझे नज़र आ रहा है। आपसे बात करना चाहेंगे, आप लोग पूरी तरह से ट्रेन हो चुके हैं, ट्रेनिंग इस बार हुई है इस बार
हाँ जी सर हुई है।
पूरी तरह से? तो अगर स्थिति खराब होती है, केसेस बढ़ते हैं, तो आप जिम्मेदारी उठाने के लिए पूरी तरह सक्षम हैं।
हाँ सर।
तो ये आप देख सकते हैं कि ये पीएम केयर फंड से, प्रधानमंत्री केयर फंड से ये डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ये वेंटिलेटर यहाँ नज़र आ रहा है, उससे लाया गया है। तमाम वेंटिलेटर्स आपको नज़र आ रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर में देखा गया कि बेड, वेंटिलेटर और ऑक्सीजन के लिए पूरे शहर में ज़बरदस्त क्राइसिस देखने को मिली, त्राहिमाम त्राहिमाम नज़र आया। इसलिए भारत सरकार ने, प्रदेश सरकार ने इन चीज़ों को समझा है और पहले से इस बार एडवांस्ड में बड़े स्तर पर तैयारियां की जा रही हैं। दवाइयों से लेकर ऑक्सीजन सप्लाई से लेकर वेंटिलेटर सपोर्ट तक हर चीज़ को पूरी तरह से जांचा परखा जा रहा है। मॉक ड्रिल भी कल की जाएगी। इसके साथ ही एंटिसिपेट किया जा रहा है, अगर चीज़ें बढ़ती हैं, केसेस बड़े स्तर पर आते हैं, तो कैसे जो ट्रीटमेंट सिस्टम है उसको कैसे कंट्रोल में रखा जाए, कैसे चीज़ों को फंक्शनल किया जाए, उस पर लगातार एक एक्सरसाइजेस चल रही हैं। और इसको लेकर तमाम जो निर्देश हैं वो भारत सरकार और प्रदेश सरकार की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। उसी क्रम में आगरा जिला अस्पताल में एक कोविड हॉस्पिटल तैयार किया गया है और दावा किया जा रहा है कि पूरी तरह से आगरा जिला अस्पताल प्रशासन तैयार है। अगर स्थिति खराब होती है तो वो हर तरह से मरीजों को उपचार करने के लिए पूरी तरह से तैयार दिख रहे हैं। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।